राष्ट्रपति पद के लिए आज द्रौपदी मुर्मू अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर रही हैं। एनडीए की तरफ से द्रौपदी मुर्मू उम्मीदवार हैं राष्ट्रपति पद के लिए। इस दौरान कई नेता मौजूद हैं। मुख्यमंत्री के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, वहीं राजनाथ सिंह, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री समेत कई तमाम नेता यहां पर उपस्थित हैं। द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के नामांकन के लिए अब केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी के आवास पर प्रस्तावक और समर्थक के तौर पर नॉमिनेशन पेपर पर हस्ताक्षर किए गए थे और उसके बाद अब द्रौपदी मुर्मू एनडीए के तमाम नेताओं के साथ यहां पर अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर रही हैं। तो वहीं बता दूं कि द्रौपदी मुर्मू झारखंड के पूर्व राज्यपाल रह चुकी हैं और एनडीए की तरफ से इस बार द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार हैं। आज द्रौपदी मुर्मू अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर रही हैं। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा समेत रक्षा मंत्री, गृह मंत्री गृह मंत्री भी यहां पर उपस्थित हैं। तो बता दूं कि एनडीए की तरफ से द्रौपदी मुर्मू अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर रही हैं। द्रौपदी के खिलाफ यशवंत सिन्हा उम्मीदवार हैं। तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि यहां पर कई राज्यों के मुख्यमंत्री भी उपस्थित हैं। योगी आदित्यनाथ समेत कई मुख्यमंत्री यहां पर मौजूद हैं और एनडीए के जो तमाम नेता हैं सभी उपस्थित हैं और द्रौपदी मुर्मू अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर रही हैं।
चार सेट में प्रस्ताव ये दाखिल किए जा रहे हैं, जिसमें सबसे पहले सेट में गृह मंत्री अमित शाह और नरेंद्र मोदी, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने प्रस्तावक के तौर पे हस्ताक्षर किए। चार सेट में होना है। पहला सेट में पीएम नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने प्रस्तावक के तौर पर साइन किया है।
तो ये नामांकन चार सेट में होना है। पहले सेट में प्रस्तावक के तौर पर गृह मंत्री अमित शाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपना हस्ताक्षर कर रहे हैं। तो राष्ट्रपति चुनाव के लिए एनडीए की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू ने अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर लिया है। तस्वीरें आप देख सकते हैं कि प्रस्तावक के तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपना हस्ताक्षर कर रहे हैं। साथ ही यहां पर उनके बगल में द्रौपदी मुर्मू खुद बैठी हुई हैं। गृह मंत्री अमित शाह भी हस्ताक्षर करते हुए नजर आ रहे हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले प्रस्तावक के तौर पर अपना हस्ताक्षर किया है। साथ ही यहां पर एनडीए के तमाम नेता उपस्थित हैं। तो द्रौपदी मुर्मू ने अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर लिया है। मुर्मू ने सदन भवन में राज्यसभा के ये ऐतिहासिक तस्वीरें राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए द्रौपदी मुर्मू ने एनडीए की तरफ से अपना नामांकन पर्चा दाखिल किया है। इस दौरान एनडीए भाजपा के तमाम नेता, कई मुख्यमंत्री तमाम राज्यों के यहां पर मौजूद थे, कई मंत्री भी यहां पर उपस्थित थे। तो ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जहां राष्ट्रपति पद के लिए द्रौपदी मुर्मू ने अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर लिया है। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री सहित तमाम मंत्री मौजूद थे। साथ ही कई राज्यों के मुख्यमंत्री भी मौजूद थे। अगर द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति चुनाव जीतती हैं तो पहली महिला होंगी द्रौपदी मुर्मू जो आदिवासी समाज से आती हैं। तो आदिवासी समाज की पहली राष्ट्रपति बन सकती हैं द्रौपदी मुर्मू और एनडीए की तरफ से उन्होंने अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर दिया है। एनडीए के अलावा सात क्षेत्रीय पार्टियों का भी समर्थन मिला है एनडीए को। वहीं द्रौपदी के खिलाफ यशवंत सिन्हा उम्मीदवार हैं। तो आज द्रौपदी मुर्मू ने अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर लिया है। वहीं इससे पहले विपक्षी दल यशवंत सिन्हा ने अपना संयुक्त उम्मीदवार घोषित कर चुके हैं।
और आज द्रौपदी मुर्मू अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर चुकी हैं। राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू की जीत लगभग तय मानी जा रही है। जीत के आंकड़े में महज कुछ कदम दूर खड़ी एनडीए अब नवीन पटनायक और जगन मोहन रेड्डी के समर्थन के बाद बहुमत के आंकड़े से काफी आगे निकलती दिख रही है। वहीं विपक्ष जादुई आंकड़े से काफी पीछे नजर आ रही है, जिसका सीधा मतलब है कि द्रौपदी मुर्मू ही भारत की अगली राष्ट्रपति हो सकती हैं। तो आज द्रौपदी मुर्मू ने अपना नामांकन पर्चा दाखिल कर लिया है। इस दौरान एनडीए के तमाम नेता, खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री यहां उपस्थित थे। प्रस्तावक के तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपना हस्ताक्षर भी किया है।
samacharplus, खबर वही जो हमने कही।
मशक्कत की गहरी आंच में पकने के बाद ही मिलती है पहचान। जब तक फोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।